अच्छा, लौकी की सब्जी ना हर कोई खाना पसंद नहीं करता है, इसीलिए आज मैंने ना इसे थोड़े से डिफरेंट तरीके से बनाया है ताकि जो लोग लौकी नहीं खाते हैं ना वो भी इसे उंगलियां चाट चाट के खाएं। और जब आप इसे गांव देहात वाली अदौरी के साथ लौकी की सब्जी बनाएंगे ना तो यकीन मानिए आप खुद इसकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे।
तो चलते हैं आज की इस रेसिपी को बनाने के लिए।
सब्सक्राइब बटन दबा के मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आने वाले सभी लेटेस्ट वीडियो को आप सबसे पहले देख सकें।
सब्जी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने आधा किलो लौकी लिया है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि लौकी को छील के तैयार कर लेंगे। तो लौकी को यहाँ पे मैंने छील लिया है। अब हम क्या करेंगे कि इसे धो लेंगे, क्योंकि अगर काटने के बाद धोएंगे ना तो इसमें से बहुत ज़्यादा पानी निकलेगा। अब आपको क्या करना है कि लौकी का जो किनारे वाला हिस्सा है उसे काट के हटा देना है और बीच से हम इसे दो टुकड़ों में कर लेंगे ताकि ये आसानी से कट जाए। और किनारे जो ये दिख रहा है ना इसे भी हमें काट के हटा देना है। अब आप क्या करें कि लौकी को बीच से काट दें, ये देखिए। अच्छा, एक बात और कि लौकी को अगर आप बारीक बारीक नहीं काट सकते हैं ना तो इसे मोटा मोटा भी काट लेंगे ना तो भी कोई टेंशन नहीं है। तो इस प्रकार से पतले पतले इसमें कट लगा लें, इसके बाद इसे रफली काट लें। इस सब्जी की खास बात यह है ना कि इसमें आपको बहुत ज़्यादा मसाले की ज़रूरत नहीं होती, बहुत कम मसाले में और फटाफट से ये सब्जी बनके तैयार हो जाती है। और बातों ही बातों में यहाँ पे सब्जी हमारी कट गई है। और थोड़ा सा यहाँ पे मैंने लिया है चना दाल की बड़ी। चाहे तो आप मूंग दाल या फिर उड़द दाल की जो बड़ी होती है ना उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बड़ी को मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ दिया है, क्योंकि दाल की जो बड़ी होती है ना पकने के बाद अपने साइज़ से डबल हो जाती है। तो आज की सब्जी को हम कुकर में बनाएंगे तो बहुत ही आसानी से फटाफट से बहुत कम समय में ये सब्जी बनके तैयार हो जाएगी। तो यहाँ पे आपको चाहिए होगा लगभग दो बड़े चम्मच सरसों का तेल। गांव देहात में जब इस सब्जी को बनाते हैं तो स्पेशली सरसों तेल का ही इस्तेमाल करते हैं। तो सरसों तेल में थोड़े से कच्चेपन का टेस्ट होता है, तो इसलिए तेल को आप अच्छे से गर्म कर लें। जैसे ही तेल अच्छे से गर्म हो जाए, आधा छोटा चम्मच यहाँ पे आप साबुत जीरा डाल दें, आधा छोटा चम्मच सरसों के दाने। गैस का आंच मीडियम कर दें और इसे अच्छे से चटकने दें। अब आपको यहाँ पे डालना है एक मीडियम आकार का कटा हुआ प्याज और इसी के साथ दो हरी मिर्ची को बीच से तोड़ के डाल दें। अब आपको यहाँ पे करना है प्याज की थोड़ी सी भुनाई, मतलब कि प्याज को आपको हल्का सा सॉफ्ट होने तक भुनना है। तो प्याज यहाँ पे हल्का सा सॉफ्ट हो गया है। तो अब आपको यहाँ पे डालना है अदौरी, मतलब जिसे हम बड़ी बोलते हैं, बिहार में इसे कई जगहों पे अदौरी के नाम से जाना जाता है। अदौरी को अच्छे से भुनना बहुत ज़रूरी है, तो गैस का आंच धीमा कर दें और इसे लगातार चलाते हुए तब तक भुनें जब तक कि प्याज अच्छे से सुनहरी ना हो जाए और बड़ी के ऊपर अच्छा सुनहरा कलर ना आ जाए। तो जब तक ये भुन रहा है तब तक हम क्या करेंगे कि इसके लिए मसाला तैयार कर लेंगे। मसाले में यहाँ पे आपको चाहिए होगा 7 से 8 छिली हुई लहसुन की कलियाँ, एक छोटा चम्मच साबुत जीरा और आधा छोटा चम्मच काली मिर्च। तो अब आप क्या करें कि आवश्यकता अनुसार पानी डाल के इसको पीस के तैयार कर लें। इधर अदौरी भी हमारा अच्छे से भुन गया है, आप देख सकते हैं कि इसके ऊपर अच्छा सा सुनहरा कलर आ गया है। तो अब आप क्या करें कि इसमें डालें एक मीडियम आकार का कटा हुआ टमाटर।
और लहसुन, जीरा, गोल मिर्च का जो हमने पेस्ट तैयार किया था उसे भी हम यहीं डाल देंगे। थोड़ा सा पानी डाल के जो बचा हुआ मसाला कटोरी में है उसे भी निकाल के हम कुकर में डाल देंगे। अब आपको यहाँ पे डालना है आधा छोटा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। मिर्ची आप अपने तीखे के अनुसार भी इसमें डाल सकते हैं, जितना आप तीखा खाना पसंद करते हैं। और अब आपको यहाँ पे डालना है एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। बस, इससे ज़्यादा आपको इसमें बिल्कुल भी मसाले का इस्तेमाल नहीं करना है। अब आप क्या करें कि सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लें और धीमी आंच पे मसाले को पाँच से छः मिनट तक भून लें, या इसे तब तक भुनें जब तक कि टमाटर हमारे अच्छे से गल ना जाएं। तो मसाले यहाँ पे हमारे अच्छे से भुन गए हैं, टमाटर भी अच्छे से गल गए हैं और देखिए मसाले में से तेल अलग होने लगा है। तो अब आपको यहाँ पे डालना है लौकी, जो हमने पहले ही काट के रखा था। इसी के साथ स्वाद के अनुसार नमक डाल दें। तो मैं यहाँ पे एक छोटा चम्मच नमक डाल रही हूँ। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लें। तो सभी चीज़ें यहाँ पे अच्छे से मिक्स हो गई हैं। अब आपको यहाँ पे डालना है पानी। तो मैं यहाँ पे आधा ग्लास पानी डाल रही हूँ। बहुत ज़्यादा पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे क्योंकि लौकी में भी अपना काफ़ी सारा पानी होता है। लेकिन हाँ, यहाँ पे ना लौकी का अनुपात काफ़ी कम है, तो लौकी में से उतना ज़्यादा पानी नहीं निकलेगा, इसलिए हमें यहाँ पे पानी ऐड करना पड़ रहा है। अगर यही लौकी हम दो किलो तीन किलो बना रहे होते तो इसमें हमें पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं होती। लौकी में से अपना बहुत सारा पानी निकलता और उसी पानी के साथ ये बड़ी आसानी से पक जाती। तो अब आप क्या करें कि कुकर का ढक्कन लगा दें, गैस का आंच मीडियम से लो के बीच में कर दें और इसमें चार से पाँच सीटी लगने के लिए छोड़ दें। जब कुकर में पाँच सीटी लग जाए आप गैस बंद कर दें और इसका प्रेशर पूरी तरीके से निकलने दें। तो यहाँ पे कुकर का प्रेशर निकल गया है। अब हम इसे खोल के चेक करेंगे। तो ये देखिए लौकी कितने अच्छे से गल गया है। अगर दाल की बड़ी को भी अगर आप तोड़ के देखेंगे तो ये अच्छे से टूट जा रहा है, यानी अच्छे से पक गया है। अच्छा, एक बात और, लौकी बड़ी की जो सब्जी है ना, ये बहुत ज़्यादा ग्रेवी के साथ अच्छी नहीं लगती है। सूखी जब आप इसे बना के खाएंगे ना तभी आपको इसका बहुत लाजवाब स्वाद मिलेगा। तो थोड़ा सा ताज़ा बारीक कटी हुई हरी धनिया के पत्ते डाल के मिक्स कर लें और चलते हैं फटाफट से इसे सर्व करने के लिए। आप इस सब्जी को स्पेशली रोटी या फिर पराठे के साथ सर्व करें। उम्मीद करती हूँ कि आज ये रेसिपी आपको पसंद आई हो। रेसिपी बनाने में अगर कोई भी समस्या आए तो आप मुझसे comment करके पूछ सकते हैं। मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि मैं जल्द से जल्द आपके सवालों का जवाब दे सकूं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद अपना कीमती समय मुझे देने के लिए। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ recipe mantra में। तब तक के लिए बाय बाय।